दोस्तों, अभी Garmiyon का मौसम आ गया है और Garmiyon के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा ठंडा पानी पीने का मन करता है। जिनके पास फ्रिज है वो तो ठंडा पानी पी लेते हैं, लेकिन जिनके पास फ्रिज नहीं है उन लोगों को ठंडा पानी नहीं मिल पाता है। और मान लीजिए आपके घर में फ्रिज है तो भी यदि आप कहीं बाहर में काम करने के लिए जाते हैं और साथ में अपने फ्रिज का पानी लेके जाते हैं तो कुछ देर के बाद वो फ्रिज का पानी धीरे-धीरे वो गर्म हो जाता है और जब पानी गर्म हो जाता है तो पीने का बिल्कुल मन नहीं करता है। हमें प्यास लगी होती है फिर भी हम गर्म पानी पी नहीं पाते हैं। लेकिन आज के बाद ऐसा नहीं होगा। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा deshijugad बताऊंगा जिससे कि आप यदि आपके घर में फ्रिज नहीं है तो भी आप बिल्कुल फ्रिज जैसा पानी पी सकते हैं। और यदि आपके घर में फ्रिज है और आप बाहर में काम करने के लिए आते हैं तब भी आपके बोतल का पानी हमेशा ठंडा रहेगा, वो कभी भी गर्म नहीं होगा। चाहे कितनी भी धूप हो, लू चले या फिर गर्मी पड़े, आपके बोतल का पानी कभी भी गर्म नहीं होगा। तो इस video को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरे पास ये स्प्राइट का सवा दो लीटर वाला दो बोतल है। एक बोतल के ऊपर हमने कॉटन का एक सॉक्स चढ़ा रखा है और जो दूसरा बोतल है वो बिल्कुल प्लेन है, यानी इस पे सॉक्स नहीं चढ़ा है। तो आपको भी इसी तरह का एक बड़ा वाला बोतल ले लेना है। और यदि आपके घर में कोई कॉटन वाला सॉक्स पड़ा है जो कि हम सर्दियों में पहनते हैं, तो यदि वो कॉटन वाला सॉक्स मिल जाता है तो उस सॉक्स का प्रयोग कर सकते हैं। यदि कॉटन वाला सॉक्स नहीं मिलता है फिर भी आपके घर में नॉर्मल सॉक्स ज़रूर होगा। तो इस तरह का आप दो सॉक्स ले लीजिए ताकि थोड़ा सा मोटा लेयर बन जाए। और यदि मान लीजिए सॉक्स नहीं भी है तो आपके घर में कोई पुराना कपड़ा पड़ा होगा, उस कपड़े से भी आप इसका जुगाड़ फिट कर सकते हैं। तो कपड़े को आपको इसके बोतल के ऊपर इस तरीके से लपेट देना है। उसके बाद चारों तरफ से किसी धागे से या फिर रस्सी से इसको अच्छी प्रकार से बांध देना है ताकि ये कपड़ा कहीं इधर-उधर खिसके नहीं। हालांकि यदि आप सॉक्स का जुगाड़ कर लेते हैं तो ये सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि इसे ज़्यादा बांधने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल सेफ में रहता है। तो मैं यहाँ पर इस कॉटन वाले मोजे का प्रयोग करूँगा। यदि आपके पास कोई पुराना मोजा है तो उसे आप अच्छी प्रकार से पहले साफ़ कर लीजिए, साफ़ करके उसे सुखा लीजिए। उसके बाद चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि बोतल के पानी को ठंडा रखने के लिए इस मोजे का प्रयोग हम कैसे करेंगे। तो ये जो खाली बोतल है, इस खाली बोतल के ऊपर हम इस मोजे को पूरी तरह से चढ़ा देंगे। देखिए इस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता चढ़ाते जाइए और पूरा ऊपर तक चढ़ा दीजिए। जब एक बार ये मोजा पूरा ऊपर तक चढ़ जाए तो आप क्या करना है कि इसके गर्दन को अच्छी प्रकार से बांध देना है। और बांधने के लिए सबसे अच्छा होता है जूते का लेस। यदि आपके घर में कोई पुराना जूता पड़ा होगा तो उसके लेस को आप निकाल लीजिए। देखिए मेरे पास एक लेस है, इसको मैं दो भाग में काट लेता हूँ क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा है।
तो अभी हमें क्या करना है, इसके गर्दन में इस लेस से अच्छे प्रकार से बांध देना है। देखिए, पहले हम एक गांठ लगाएंगे और गांठ लगाने के बाद इस मोजे को हम और भी अच्छी तरीके से ऊपर की तरफ खींच देंगे। मोजे को सही प्रकार से बैठाने के बाद इसके गर्दन को हम और भी अच्छी तरीके से टाइट करके बांध देंगे और उसके बाद थोड़ा सा रस्सी हम इस तरीके से छोड़ देंगे ताकि हम इस बोतल को किसी खूंटी में लटका दें। तो देखिए, हमने जुगाड़ को फिट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इस बोतल में पानी को भर लेंगे। बोतल में पानी भरने के बाद ये ऊपर में हमने जो मोजा लगाया है, इस मोजे को हमें अच्छी प्रकार से भिगो लेना है। आपके पास ग्लास है तो ग्लास के पानी से भिगो लीजिए, और नहीं तो मैं क्या करता हूँ कि स्प्राइट का बिल्कुल छोटा वाला एक बोतल अपने पास रखता हूँ और इसमें मैं पानी भर लेता हूँ और उसके बाद बीच-बीच में इस सॉक्स को मैं भिगोते रहता हूँ। इस बोतल के ऊपर लगा हुआ मोजा जब अच्छी प्रकार से भीग जाए तो आप क्या करना है कि बिल्कुल खुले जगह पे आपको इस बोतल को रख देना है। ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे हवा आती जाती रहे और हवा जितनी गर्म चलेगी उतनी ही जल्दी इस बोतल का पानी ठंडा होगा। शुरू शुरू में आपको थोड़ा सा परिश्रम करना पड़ेगा, यानी हर 10 मिनट पे 2-3 बार आपको इसे भिगो देना है। जब इस बोतल का पानी ठंडा हो जाएगा उसके बाद हर आधे घंटे पे इस बोतल के ऊपर जो मोजा लगा है इस मोजा को आपको भिगो देना है। तो आप देखेंगे कि मात्र 20 मिनट के अंदर ही इस बोतल का पानी इतना ठंडा हो जाएगा कि बिल्कुल फ्रिज जैसा हो जाएगा। हालांकि फ्रिज जैसा बिल्कुल चिल्ड तो नहीं होगा, लेकिन आपको इतना एहसास करा देगा कि बिल्कुल फ्रिज का पानी है, इतना ठंडा हो जाता है। इस video को देखने के बाद बहुत से लोग कमेंट करेंगे कि ये फेक video है, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसे कमेंट करने वालों को मैं बता दूं कि एक बार आप इस तरीके से जुगाड़ फिट करके देख लीजिए, गारंटी है कि आप फ्रिज का पानी पीना भूल जाएंगे। और ये जुगाड़ मैं आज से लगभग 6-7 साल पहले से ही कर रहा हूँ। जब भी हम लोग बाहर में काम करने के लिए जाते हैं तो इसी तरीके से बोतल के ऊपर मोजा या फिर किसी कपड़े को लपेट लेते हैं और उसके बाद पानी से भिगोते रहते हैं और इस बोतल का पानी बिल्कुल फ्रिज जैसा ठंडा रहता है। हमें कभी भी फ्रिज के पानी की आवश्यकता नहीं पड़ी क्योंकि इसके अंदर का पानी इतना ठंडा होता है। और जब इस बोतल का पानी कम होने लगे तो आपको बीच-बीच में थोड़ा और पानी भरते जाना है ताकि वो पानी बिल्कुल ठंडा रहे। हाँ, लेकिन एक बात का आपको ध्यान देना है कि इसके ऊपर का जो मोजा है वो बिल्कुल पूरी तरह से सूखना नहीं चाहिए। हल्का फुल्का सूख जाएगा तो चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि घंटा दो घंटा सूख जाए और आप ध्यान ही न दें। तो यदि बहुत देर तक इस बोतल के ऊपर का जो मोजा है वो सूखा रहेगा तो इस बोतल के अंदर जो पानी है वो ठंडा नहीं होगा। इसलिए आपको ध्यान देना है कि हर आधे घंटे पे इस बोतल के ऊपर जो मोजा लगा है उसे आप भिगो दीजिए, तभी आपके इस बोतल का पानी बिल्कुल फ्रिज जैसा ठंडा रहेगा।
तो दोस्तों ये जुगाड़ कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।